Hello everyone, I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो आज के क्लास में हम लोग बात करेंगे Velocity Selector. एक बहुत ही छोटा सा टॉपिक है और ये हमारे सिलेबस में है, तो इसको हम पढ़ेंगे। तो आइए समझते हैं Velocity Selector क्या है। इसके बाद जो हमारा अगला लॉरेंज फोर्स है उसके बारे में हम बात करेंगे, तो वो may be next video class में आएंगी। तो ये एक छोटा सा टॉपिक है जो इसी टॉपिक से रिलेट करता है, जिसमें जब कोई चार्ज पार्टिकल किसी यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में जाता है तो उसके साथ क्या क्या होता है। तो आइए आज के टॉपिक को शुरू करते हैं। <clears throat> ये है हमारा topic velocity selector. Velocity selector. तो इससे पहले कि मैं टॉपिक स्टार्ट करूं, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर लें। तो आइए इस सेशन को शुरू करते हैं। Velocity Selector का जो कॉन्सेप्ट है, अब यहाँ पे एक चीज़ आपको समझनी है जिसको कहते हैं क्रॉस फील्ड। क्या बोलते हैं? Cross field. Cross field को कभी कभी कहा जाता है mutually perpendicular electric field and magnetic field. अब तो बात आपके समझ में आ गई होगी क्रॉस फील्ड का मतलब क्या हुआ। मतलब ये हुआ कि वो स्पेस जहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों हैं और दोनों एक दूसरे पे परपेंडिकुलर हैं, है ना, लाइक that, like this. ये इलेक्ट्रिक फील्ड हो गया और ये मैग्नेटिक फील्ड हो गया, है ना। तो ऐसे सिचुएशन में अगर किसी चार्ज पार्टिकल की एंट्री होती है, वो भी किसी वेलोसिटी के साथ, तो आपको क्या लगता है क्या हो सकता है? तो चार्ज पार्टिकल जब यहाँ पे आएगा तो चार्ज पार्टिकल क्या क्या महसूस करेगा? इसके पास वेलोसिटी है। अगर वेलोसिटी इसकी ज़ीरो हो तो क्या होगा? तो वेलोसिटी अगर ज़ीरो होगी तो इस पर जो मैग्नेटिक फोर्स है वो ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि मैग्नेटिक फोर्स इस पर इम्पैक्ट नहीं डालेगा। मैग्नेटिक फोर्स तभी उस पर इम्पैक्ट डाल सकता है जब इस चार्ज के पास कोई ना कोई वेलोसिटी हो। तो पहली बात, अगर चार्ज के पास कोई वेलोसिटी नहीं है तो इस पे जो फोर्स लगने वाला है वो कौन कौन लगने वाला है? तो इस पे सिर्फ और सिर्फ एक ही फोर्स लगेगा और वो है FE का मतलब हुआ QE। E जहां पर हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड और Q क्या है? Charge. Okay, now let's see another case in which this charge particle has some velocity. अगर इस चार्ज पार्टिकल के पास कोई वेलोसिटी आ जाए, let's say magnetic field इस कंडीशन में इधर है और इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है और वेलोसिटी से मूव कर रहा है ये इस डायरेक्शन में v से। अब आप क्या सोचते हैं कि इसके साथ क्या हो रहा होगा? तो आप कहोगे सर एज यूजुअल पहले तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगेगा। बिल्कुल सही बात है। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स हमारा किस तरफ लगेगा? अगर चार्ज पॉजिटिव है तो वो अपनी तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड की तरफ है ना, तो इलेक्ट्रिक फील्ड की तरफ ये जाएगा। पॉजिटिव चार्ज है तो ये हो जाएगा QV। बहुत अच्छी बात है। अब मैग्नेटिक फोर्स भी लगना चाहिए सर, क्योंकि हमने पढ़ा था F vector is equal to Q V cross B vector। अच्छा ठीक है, तो सर यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड है वो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में है, इनके इनके बीच का एंगल 90 है, तो V और B के बीच का एंगल 90 है, तो ये लगेगा। तो अब ये लगेगा तो कैसे लगेगा ये निकालना पड़ेगा। तो राइट हैंड थंब रूल से अगर हम देखें, ये इस तरफ जा रहा है और मैग्नेटिक फील्ड ऐसे सामने की तरफ आ रही है, है ना, लाइक this. हालात कुछ अपना ऐसे है, ठीक है। ये अपनी ब्लू वाली इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस हैं और चार्ज पार्टिकल हमारा इस तरफ जा रहा है और ये हमारी मैग्नेटिक फील्ड है। तो हम क्या करेंगे, क्रॉस प्रोडक्ट लेंगे, तो V cross B करेंगे तो नीचे की तरफ, यानी कि इस पर एक और फोर्स कौन सा लग रहा है, तो वो लग रहा है QVB, है ना। बहुत ही आसान भाषा में लिखा है। VB क्यों लिखा सर, क्योंकि इसको अगर हम साइन थीटा लिखेंगे तो थीटा की जगह पे 90 भरेंगे तो साइन 91 हो जाता है, इसलिए QVB हो जाएगा, ठीक है। तो अब आपको क्या लगता है, जब ये हालात हो रहा होगा तो ये कहेगा कि तू मेरे साथ चल, ये कह रहा होगा तू मेरे साथ चल। अब यहाँ पर सिचुएशन ये बनती है कि साइंटिस्ट फिजिसिस्ट सोचने ये लगे कि कभी हमारे सामने ऐसा सिचुएशन आ जाए जिसमें हम किसी चार्ज पार्टिकल को क्रॉस फील्ड में भेजना चाहते हों, तो वो चार्ज पार्टिकल ऐसे जाए, ऐसे जाए कि उस पर जो नेट फोर्स है वो ज़ीरो रहे, और जब नेट फोर्स ज़ीरो रहेगा इसका मतलब वो बिना डेविएशन के जाएगा। तो अल्टीमेट गोल हमारा क्या था कि चार्ज पार्टिकल बिना किसी डेविएशन के mutually perpendicular electric and magnetic field में कैसे मूव कराया जा सकता है। तो उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है जो हमारा टॉपिक है, और वो है Velocity Selector. तो हम वेलोसिटी कैसे सेलेक्ट करें कि जो हमारा चार्ज पार्टिकल है वो बिना डेविएशन के दोनों फील्ड के क्या कहते हैं, दोनों फील्ड में जाए और फिर वापस चला आया, जो भी इसको जो भी करना है वो करके आए, है ना। तो आइए थोड़ी सी इसकी फिजिक्स समझते हैं। जाहिर सी बात है आप मुद्दा समझ चुके हैं कि अगर ये चार्ज पार्टिकल यूनिफॉर्म यानी क्रॉस फील्ड में जाता है तो यहाँ पर ये चीज़ ध्यान देना है कि ई और बी दोनों की वैल्यू यूनिफॉर्म होनी चाहिए। जी हाँ, अगर ये इस फील्ड में जाता है तो बिना डेविएशन के ये कब जा सकता है, क्या कंडीशन है, किस वेलोसिटी से भेजे कि ये बिना डेविएशन के जाए। So that's why our topic is velocity selector. So let us try to finish this topic. पूरी कहानी आप समझ चुके हैं, तो आइए इसको समझते हैं। अब बात ये आती है कि सर इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी है ना। तो ज़रूरत ये पड़ी, एक मास स्पेक्ट्रोमीटर है, है ना। आपको पता है जे जे थॉम्सन जो थे, जे जे थॉम्सन ने जो E by M निकाला था, है ना। जे जे थॉम्सन इलेक्ट्रॉन की खोज के लिए उनको याद करा जाता है। E by M इसको कहते हैं स्पेसिफिक चार्ज, है ना। बहुत ही पहले एक दो वीडियो पहले मैंने इसके बारे में बात करा था। चार्ज बाई मास कहते हैं इसको।
ओके, तो उन्होंने इसको ढूंढा था, तो उनको भी इस चीज़ की ज़रूरत महसूस हुई थी velocity selector की। फिर उसके बाद जो आयंस हैं, चार्ज पार्टिकल्स हैं, ये जो है हमारा मास स्पेक्ट्रोमीटर, उसमें क्या करते हैं, इनकी ये एप्लीकेबल है वहाँ पर, इसी प्रिंसिपल पे वो काम करता है डिवाइस। तो आयंस को यानी जो चार्जेस हैं उनको सेपरेट करता है, किसके बेसिस पर, E by M के बेसिस पर। ये बेसिस बना के उनको सेपरेट करता है। तो ये एक प्रैक्टिकल यूज़ है हमारे बहुत ही छोटे से कॉन्सेप्ट जिसको कहते हैं Velocity Selector को। आइए समझते हैं Velocity Selector का जो पूरा प्रिंसिपल है। आप तो समझ ही चुके हैं सिचुएशन क्या है। आइए इसको फिनिश करते हैं, है ना। <clears throat> मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ कि मैं यहाँ पर एक्सिस ले रहा हूँ। ये है हमारा प्यारा सा z और ये हमारा x, as usual y। Okay, y की तरफ हमने रखा है इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर को और इसकी तरफ हमने रखा है मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर को, और एक चार्ज पार्टिकल हौले हौले से इस तरफ आगे बढ़ रहा है v velocity से। So we have to find out the value of velocity such that the charge can move in this cross field without any deviation. Okay, so तो यहाँ पर चार्ज जो है हमारा वो v velocity से x की तरफ जा रहा है और इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर जो है हमारा वो y की तरफ है और मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर z की तरफ है। तो अगर हम सोचें, जैसा कि हमने पहले समझ लिया था, इस पे कितने फोर्सेस लग रहे हैं, हमको यहाँ पर v की जो वैल्यू है ऐसे निकालनी है कि ये बिना डेविएशन के इस क्रॉस फील्ड में मूव कर सके। तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि सबसे पहले हमको फोर्सेस देखना है। तो अगर हम इस पे देखें ध्यान से तो एक फोर्स इस पे ऊपर की तरफ लग रहा है जिसको कहेंगे QE, okay. दूसरा फोर्स जो यहाँ पे लग रहा है वो है मैग्नेटिक फोर्स। तो मैग्नेटिक फोर्स कैसे लगेगा, तो ये हमने अभी आपको बताया था निकालना, है ना, ऐसे मैंने अभी आपको बताया था ना, ये हमारा हो गया Z, ये हो गया X और ये हो गया Y। तो V cross B नीचे की तरफ लग रहा है, है ना, V cross B करेंगे तो नीचे की तरफ आप देखेंगे तो यहाँ पे लग रहा है QVB। Okay, मैंने मैग्नीट्यूड लिया है ओनली, डायरेक्शन मैंने आपको आसानी से दिखा दिया है। तो क्या होगा एट इक्विलिब्रियम, क्योंकि फिजिक्स में सारी कहानी इक्विलिब्रियम पे ही बनती है। तो इक्विलिब्रियम की कंडीशन अगर आप देखें तो क्या होना चाहिए कि QVB को बराबर होना चाहिए QE के। अब Q ने Q को कैंसिल कर दिया, so V is equal to आएगा E upon B।
अब यहाँ पे आपको समझना है, यही वो वेलोसिटी है जिससे अगर हम इस चार्ज पार्टिकल को भेजें तो ये इस क्रॉस फील्ड में बिना डेविएशन के मूव करेगा, मतलब बिना किसी टेंशन के, ना ही इलेक्ट्रिक फील्ड का डर और ना ही मैग्नेटिक फील्ड का डर, ये आराम से अपना मोशन पूरा करेगा। तो ये डेरिवेशन हमको निकालना था, इसका एप्लीकेशन मैंने पहले ही आपको बता दिया है। तो I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आई हैं। आप इनको फटाफट नोट कर लीजिए और ऐसे ही देखते रहें, सीखते रहें, क्योंकि जब तक सीखने का जज्बा है तब तक जीतने का जज्बा है। That's all for today.